नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं आपकी दोस्त कविता। Radha ki Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज हम पोहा बनाएंगे। यह बहुत ही हेल्दी, टेस्टी, इजी और क्विक रेसिपी है। बहुत ही कम सामान में ये रेसिपी बन जाती है। तो चलो रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
एक स्ट्रेनर में दो कटोरी पोहा डालेंगे। सबसे पहले पोहे को हम छानेंगे। इसके बाद पोहे को पानी से अच्छे से वॉश करेंगे। यहाँ पर हमने मीडियम साइज का पोहा लिया है, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला। पोहे को धोने के बाद स्ट्रेनर को सीधा करके एक्स्ट्रा पानी निकालेंगे। पानी निकलने के बाद पोहे को एक प्लेट में फैलाएंगे। अब पोहे में एक टेबल स्पून शुगर, एक नींबू का रस, एक टेबल स्पून नमक या स्वाद अनुसार, वन फोर्थ टेबल स्पून हल्दी, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च डालेंगे। सबसे पहले पोहे में हल्दी और लाल मिर्च डालें, इससे पोहे में अच्छा कलर आता है। पोहे को अच्छे से मिक्स करेंगे। दस मिनट रखने के बाद पोहा हमारा खिला खिला हो गया है। अब छौंक की तैयारी करते हैं। कढ़ाई में दो स्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल के गर्म होने पर हाफ टेबल स्पून सौंफ, हाफ टेबल स्पून राई डालेंगे। इनके क्रैकल होने पर एक मीडियम साइज का प्याज बारीक कटा हुआ डालेंगे। दो तीन बारीक कटी हरी मिर्च डालेंगे। इसे सौटे करेंगे। अब कढ़ाई में पाँच सात करी लीव्स डालेंगे। आप करी लीव्स सौंफ और राई क्रैकल होने के बाद डालें। अब कढ़ाई में एक एक पिंच नमक, हल्दी और लाल मिर्च डालेंगे ताकि प्याज में अच्छा कलर और टेस्ट आए। अब भीगा हुआ पोहा कढ़ाई में डालेंगे। गैस की फ्लेम लो रखेंगे। डेढ़ से दो मिनट तक इसे अच्छे से सौटे करेंगे। पोहा हमारा बन चुका है। गैस की फ्लेम ऑफ करेंगे। अब बारीक कटा हरा धनिया डालेंगे, इसे भी सौटे करेंगे। पोहे को एक प्लेट में सर्व करेंगे।
ऊपर से सेव, बारीक कटा हुआ प्याज और नींबू के साथ इसे सर्व करेंगे। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी? अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and bye bye.